दोस्तों, हम ब्रह्मांड के बारे में कितना जानते हैं? ब्रह्मांड क्या है? क्या किसी के पास इस सवाल का कोई जवाब है? शायद नहीं। इस ब्रह्मांड की शुरुआत कैसे हुई? black hole क्या होता है? क्या ब्रह्मांड में हमारे अलावा भी कोई और है या फिर नहीं? ऐसे न जाने कितने सवालों का उत्तर हमें अब तक नहीं मिल पाया है। आइए आज हम आपके साथ शेयर करते हैं ब्रह्मांड के कुछ ऐसे ही अनसुलझे रहस्य, जिसके लिए आप पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आखिरी रहस्य के बारे में सुनकर आप यकीन मानिए दंग रह जाएंगे। अब बिना देरी किए हम बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ, लेकिन हाँ, उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं पहले रहस्य के बारे में। आखिरकार ब्रह्मांड की शुरुआत कैसे हुई? बिग बैंग ब्रह्मांड की शुरुआत की सबसे प्रचलित वैज्ञानिक धारणाओं में से एक है। बेल्जियम के एक खगोलविद जॉर्ज हेनरी लेमैत्रे ने इस सिद्धांत को दिया है। इस सिद्धांत के अनुसार लगभग 14.5 अरब वर्ष पहले ब्रह्मांड की सारी ऊर्जा, भौतिक पदार्थ और अस्तित्व एक बिंदु में कैद था। अचानक एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ और समय, स्पेस और मैटर अस्तित्व में आए। यहीं से ब्रह्मांड की उत्पत्ति होनी शुरू हुई। तब से ब्रह्मांड निरंतर फैलता जा रहा है। ब्लैक होल्स। ब्लैक होल्स को अंतरिक्ष का दलदल भी कहा जाता है। जब कोई तारा टूटकर खत्म हो जाता है तब ब्लैक होल का निर्माण होता है। हमें ये तो पता ही है कि ब्लैक होल का निर्माण कैसे होता है और कैसे काम करता है, परंतु mystery ये है कि अभी तक इसे किसी ने नहीं देखा। वैज्ञानिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, लाइट या एक्स रेज की सहायता से अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन असल में ये दिखने में कैसा है अभी तक ये mystery है। क्या ब्रह्मांड में हमारे अलावा कोई और भी है? ब्रह्मांड के कुछ अनसुलझे रहस्यों में से एक है कि ब्रह्मांड में हमारे अलावा और कौन-कौन रहता है, क्योंकि हमारी मिल्की वे इतनी ज्यादा बड़ी है कि हम सोच भी नहीं सकते। मिल्की वे में 5 खरब से भी ज्यादा सितारे और 1 खरब से भी ज्यादा आकाश गंगाएं हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या इतने बड़े ब्रह्मांड में हम ही बसे अकेले, या हमारे अलावा भी कोई और रहता है? और अगर रहते हैं तो वो लोग कैसे जीवन यापन करते हैं? ब्रह्मांड के दूसरे प्लैनेट में किस तरह का माहौल होगा? dark matter और dark energy का रहस्य। अंतरिक्ष का पंचानवे फीसदी हिस्सा dark matter और dark energy से मिलकर बना हुआ है। बाकी का 5% हिस्सा भौतिक पदार्थों से। इसमें ग्रह, नक्षत्र, तारे वो सभी आते हैं जिन्हें हम देख सकते हैं। वैज्ञानिकों का मत है कि dark matter और dark energy ही वो कड़ी है जिसने इस पूरे ब्रह्मांड को एक सिलसिलेवार ढंग से बांध रखा है। dark matter ऐसे पदार्थों से मिलकर बने हैं जो लाइट को अब्जॉर्ब, एमिट और रिफ्लेक्ट नहीं करते। इस कारण अब तक के साधनों के बल पर इसे देख पाना संभव नहीं है। वैज्ञानिक परिकल्पना कहती है कि dark matter और dark energy ही इस ब्रह्मांड का आधार है। इसी पदार्थ से पूरे ब्रह्मांड का अस्तित्व बना है। इन पदार्थों की कोई विकसित समझ हमारे पास अब तक नहीं है।
इसको समझ पाने का कोई ठोस आधार भी हमारे पास नहीं मिला है। पर इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि इन पदार्थों का अस्तित्व नहीं होता। इन पदार्थों के विषय में हमारे पास अधिक जानकारी नहीं है, केवल परिकल्पनाओं के सहारे ही वैज्ञानिक इसे समझने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो नीचे हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। वैसे इस बारे में आप क्या सोचते हैं, ब्रह्मांड कितना बड़ा है? जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, हमारे वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको देखने के लिए मिल जाए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।